SEBI प्रमुख Madhabi Puri Buch को लेकर Modi Sarkar पूरी तरह से फंस चुकी है। हिंडनबर्ग के खुलासे के बाद Congress ने एक के बाद एक नए खुलासे किए, Modi Sarkar से सवाल किए, लेकिन जवाब एक भी नहीं आया। SEBI प्रमुख को लेकर गुत्थी उलझती जा रही है तो Modi Sarkar भी घिरती ही जा रही है। हालांकि आईसीआईसीआई बैंक की तरफ से जरूर एक जवाब आया था, लेकिन जिस तरह से अपने ही बयान पर वो घिर गए, उनके जवाब पर Congress ने जो सवाल किए उस पर कोई जवाब दोबारा नहीं आया। ऐसे में ये सवाल और गहरे हो जाते हैं कि जब Modi Sarkar चुप है, SEBI प्रमुख चुप है और अब तो आईसीआईसीआई बैंक ने भी चुप्पी साध ली है, तो किसे बचाने की कोशिश हो रही है यहां? आखिर कौन है इस गेम का मास्टरमाइंड और कौन कौन बना मोहरा? Congress ने सवाल उठाना नहीं छोड़ा और अब कुछ नए तथ्यों के साथ एक बार फिर Congress ने SEBI प्रमुख पर चौंकाने वाले खुलासे किए हैं और इसी पर आज हम अपनी स्पेशल रिपोर्ट में करेंगे चर्चा। नमस्कार, मैं आराधना। तो बात SEBI प्रमुख Madhabi Puri Buch पर Congress के नए खुलासे की। SEBI प्रमुख Madhabi Puri Buch बुरी तरह से घिर गई हैं। एक बार फिर Congress ने बड़ा खुलासा किया है। Congress प्रवक्ता Pawan Khera ने हिंडनबर्ग की दूसरी रिपोर्ट का हवाला देते हुए बताया कि हिंडनबर्ग रिपोर्ट में एक और कंपनी का नाम सामने आया था। ये कंपनी थी अगोरा एडवाइजरी प्राइवेट लिमिटेड, जो कि 7 मई 2013 में रजिस्टर हुई थी। ये कंपनी Madhabi Puri Buch और उनके पति की है, लेकिन माधवी जी ने हिंडनबर्ग रिपोर्ट आने के बाद इस बात का खंडन किया था। उस खंडन में उन्होंने लिखा कि जब वो SEBI में चली गई तब से ये कंपनी डॉर्मेंट यानी निष्क्रिय है, लेकिन इस कंपनी में अभी भी 99% हिस्सेदारी माधवी बुच की है। खेड़ा ने कुछ दस्तावेजों के साथ दावा किया कि इनके मुताबिक 31 मार्च 2024 तक इस कंपनी में 99% हिस्सेदारी Madhabi Puri Buch की है। यानी अपनी सफाई में SEBI प्रमुख ने जो बयान दिया था वो पूरी तरह से झूठ था और अब Congress ने उनके इस झूठ से पर्दा उठा दिया है। खेड़ा ने आरोप लगाया कि ये सब जानबूझकर किया जा रहा है। उन्होंने कहा कि सच जानबूझकर छुपाया जा रहा है, मार्केट से छुपाया जा रहा है, पत्रकारों से छुपाया जा रहा है, हो सकता है सरकार से भी छुपाया गया हो, लेकिन इस सरकार को तो सब मालूम होता है, उनके पास तो पेगासस है। Congress प्रवक्ता ने आरोप लगाया।
मेरे फोन की बातें इस सरकार के पास हैं, rahul gandhi जी के फोन की बातें इस सरकार के पास रहती हैं, खड़गे साहब के फोन के अंदर ये सरकार घुसी हुई है, केसी वेणुगोपाल जी के फोन के अंदर ये सरकार घुसी हुई है, लेकिन माधवी पुरी जी 99% शेयर होल्डर जिस कंपनी की हैं, उनके पति और वो मिलकर ये कंपनी चलाते हैं, Agora advisory private limited. Madhavi ji सरेआम झूठ बोलते हुए पकड़ी गई कि ये कंपनी डॉर्मेंट है। मैं
Pawan Khera ने SEBI प्रमुख का मुद्दा उठाते हुए पेगासस का जिक्र कर दिया, जो एक बार फिर पुराने विवाद को हवा देता दिखाई दे रहा है। दरअसल पेगासस के मुद्दे पर पहले ही Modi Sarkar की काफी किरकिरी हो चुकी है। पेगासस इजरायली कंपनी NSO का एक जासूसी सॉफ्टवेयर है, जिससे किसी की भी बड़ी ही आसानी से रिकॉर्डिंग की जा सकती है। उसके फोन के जरिए सारी जानकारी निकाली जा सकती है और इसकी खासियत यह है कि सामने वाले को पता तक नहीं चलेगा कि उनके फोन के साथ ऐसा कुछ खिलवाड़ हो चुका है।
2021 में भारत में 300 से ज्यादा हस्तियों के फोन हैक किए जाने का मामला सामने आया था, जिनमें Congress के नेताओं का नाम भी शामिल था, जिसके बाद केंद्र सरकार गंभीर सवालों से घिर गई थी और एक बार फिर Pawan Khera ने इसे लेकर सरकार पर तंज कसा है। सवाल किया है कि जब Modi Sarkar को सबकी जानकारी होती है तो SEBI प्रमुख Madhabi Puri Buch के बारे में ये जानकारी कैसे छूट गई? क्या Modi Sarkar पेगासस का इस्तेमाल केवल विपक्ष के नेताओं पर करती है, अपने मोहरों की जानकारी निकालने के लिए नहीं करती? एक तरह से खेड़ा ने सरकार की मंशा पर सवाल उठाए हैं कि आखिर क्यों Modi Sarkar बुच को बचाने की कोशिश में जुटी हुई है। खेड़ा ने दावा किया है कि यह जानबूझकर छुपाने का मामला है, ये केस साफ तौर पर भ्रष्टाचार का है।
अब ऐसा कौन सा पेगासस है सरकार के पास जो सिर्फ विपक्ष के लिए है, सिर्फ पत्रकारों के लिए है, माधवी जी के लिए नहीं है?
आगे बढ़ते हुए खेड़ा ने अगोरा को लेकर सवाल उठाया कि ऐसी कौन सी कंपनियां हैं जिन्होंने इस कंपनी से कंसल्टेंसी ली है। दरअसल अगोरा एक परामर्श केंद्र यानी कंसल्टेंसी कंपनी है जो कानूनी सलाह, कर परामर्श, मार्केट रिसर्च और पब्लिक ओपिनियन पोल, व्यवसाय और प्रबंधन परामर्श की सर्विस देती है। इसे लेकर खेड़ा ने सवाल किया कि अगोरा से किन किन कंपनियों ने सेवाएं ली, जिन कंपनियों ने अगोरा की सेवाएं ली क्या वो SEBI के स्कैनर में है, क्या उनके भी केस SEBI के सामने लंबित है? Congress प्रवक्ता ने इन सवालों के मिले जवाब भी बताए। उन्होंने कहा कि इसके जवाब में मुझे जो मिला वो बेहद चौंकाने वाला था। मुझे बताया गया कि 2016-17, 19-20, 23-24 में जब माधवी जी SEBI की होल टाइम मेंबर थी तो उन्होंने अपने कार्यकाल में रहते हुए अगोरा के माध्यम से 2 करोड़ 95 लाख रुपए कमाए और जिन कंपनियों से यह पैसा कमाया गया है उनमें से कुछ नाम है Mahindra and Amp, Mahindra limited, doctor Reddy's, Pidilite, ICICI, Sembcorp, Visu leasing and finance private limited. Kheda ने इसके सभी दस्तावेज भी पेश किए और सवाल उठाए कि ये सब वो कंपनियां हैं जो रजिस्टर्ड है और भारतीय बाजार नियामक SEBI इन्हें रेगुलेट करती है। SEBI की चीफ Madhabi Puri Buch है और अगोरा उनके ही पति धवल बुच की कंपनी है और ये सारी कंपनियां अगोरा की क्लाइंट्स हैं। Pawan Khera ने सारी क्रोनोलॉजी बयान करते हुए चुटकीले अंदाज में कहा।
हाथ कंगन को आरसी क्या, सब आपके सामने।
खेड़ा ने SEBI के कोड ऑफ कंडक्ट का हवाला देते हुए SEBI प्रमुख पर आरोप लगाए। उन्होंने बताया कि भारतीय बाजार नियामक SEBI के कोड ऑफ कंडक्ट के मुताबिक कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट तब माना जाएगा जब ऐसी किसी कंपनी से आप कमाते हैं जो SEBI के रडार पर होती है, उसकी जांच हो रही होती है, SEBI पूछताछ कर रही होती है और ये कमाया हुआ 2 करोड़ 95 लाख रुपए आपके सामने है, जिसमें सबसे ज्यादा कमाई 88% कमाई महिंद्रा एंड महिंद्रा से की गई है, अगोरा ने की है। वहीं धवल बुच पर बात करने से पहले खेड़ा ने तंज कसते हुए कहा कि अगर आप एक झटके से उबर गए हो तो मैं दूसरा झटका आपको देता हूं कि SEBI चीफ के पति धवल बुच को 2019 से 2021 के बीच महिंद्रा एंड महिंद्रा ग्रुप से 4 करोड़ 78 लाख रुपए प्राप्त हुए। 2 करोड़ 95 लाख रुपए तो कंपनी को मिले अगोरा को और 4 करोड़ 78 लाख रुपए इनको मिले। आप पूछिए इनसे कि क्यों मिले।
खेड़ा ने दोहराया कि ये सब तब हो रहा है जब Madhabi Puri Buch SEBI की होल टाइम मेंबर है। इसके जवाब के रूप में खेड़ा ने SEBI के कोड ऑफ कंडक्ट में कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट का सेक्शन 11 की बात कही और आगे उन्होंने बताया कि SEBI ने इस दौरान कई ऑर्डर महिंद्रा एंड महिंद्रा के पक्ष में भी निकाले। उन्होंने इसकी एक सूची भी पेश की और इन ऑर्डर्स की डेट भी बताई जो 2019 से 21 के बीच पारित किए गए हैं।
19-20 में धवल बुच जी को कितना पैसा मिला? 1,73,60,000। 2020-21 में 3,04,57,500 और टोटल हुआ 4,78,17,500। ये आपके सामने टेबल के साथ किस साल में कितना पैसा माधवी पुरी जी के पति को महिंद्रा एंड महिंद्रा से मिला और किस साल में महिंद्रा एंड महिंद्रा को Madhabi Puri Buch द्वारा तो नहीं कह सकता मैं, लेकिन SEBI द्वारा राहत मिली। ये दोनों साल आपके सामने हैं, दोनों टेबल्स आपके सामने हैं।
Congress प्रवक्ता ने Madhabi Puri Buch के साथ ही उनके पति धवल बुच का भी रिकॉर्ड पेश कर दिया। सवाल SEBI चीफ और उनके पति पर उठाए तो कुछ सवाल प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से भी किए। Congress प्रवक्ता ने सवाल पूछा कि क्या आपको पता था कि अगोरा में माधवी जी की 99% शेयर होल्डिंग है? जब आपने माधवी जी को SEBI चेयरपर्सन बनाया तो क्या आपको किसी एजेंसी ने रिपोर्ट नहीं दी थी? क्या आपको आपके पेगासस को, आपकी आईबी को, आपके पास जितनी एजेंसियां हैं जो आप गैर भाजपा शासित राज्यों में सक्रिय रखते हैं, उन तमाम जांच एजेंसियों ने आपको नहीं बताया था कि अगोरा के आर्थिक व्यावसायिक रिश्ते उन कंपनियों से हैं जिनकी जांच SEBI कर रही है? क्या आपके सामने किसी ने भी माधवी जी के खिलाफ सबूत नहीं रखे थे कि इन्हें दूसरे कंपनियों से इतने पैसे क्यों मिल रहे हैं? अगर ये सबूत सामने रखे गए थे तो फिर कौन सी मिलीभगत जारी है? आखिर किसे फायदा पहुंचाया जा रहा है और क्यों किसी को बचाया जा रहा है? Pawan Khera ने इन सवालों के साथ ही Modi Sarkar पर करारा हमला बोला है। उन्होंने कहा कि ऐसा भी तो हो सकता है कि आपके पास रिपोर्ट थी, लेकिन आपको लगा कि जब ये इतनी कॉम्प्रोमाइज है तो ये मेरी हर बात सुनेंगी। खेड़ा ने सवाल किया कि क्या आपकी यही सोच थी मिस्टर प्राइम मिनिस्टर, हम जानना चाहते हैं। उन्होंने कहा कि क्या प्रधानमंत्री जी आपकी सरकार में किसी ने इतनी हिम्मत नहीं जुटाई कि ये कागज आपके सामने रख दिए हों जैसे कि हमने रखे हैं? इस पूरी सरकार में किसी में इतनी हिम्मत नहीं थी, ये मैं नहीं मान सकता। अगर प्रधानमंत्री के सामने ये कागज नहीं आया तो हैरानी की बात है कि ये इस पद पर बैठे हैं, और अगर आया तो ये क्या चल रहा है हमें ये नहीं मालूम। किसे फंसाया जा रहा है और किसे बचाया जा रहा है। Congress प्रवक्ता ने SEBI चीफ Madhabi Puri Buch के साथ ही उनके पति धवल बुच और Modi Sarkar यानी PM modi पर गंभीर सवाल खड़े कर दिए हैं और PM modi बुरी तरह से घिर गए हैं। अभी तक अंबानी अडानी के नाम पर सरकार घिर रही थी और अब बुच को लेकर भी आरोपों से घिर गई है।
सरकार की मिलीभगत पर सवाल उठ रहे हैं कि आखिर किसे फायदा पहुंचाया जा रहा है और क्यों किसी को बचाया जा रहा है। तो आज की हमारी स्पेशल रिपोर्ट में बस इतना ही। अगर आपको ये रिपोर्ट पसंद आई तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। नमस्कार।